दोस्तों आज के इस विडियम हम बात करेंगे CID के एक अनोख एपिसोड के बारे में जहां पर पूर्भी और श्रया एक दूसरे के आमने सामने है और इन दोनों के बीच महा बहेंकर जगड़ा चेड़ चुका है लेकिन पूर्भी और श्रया के बीच आकिरियत शगड़ा क्यों हो रहा है क्या इन दोनों के बीच कोई मन मुताब है हमेशा CID शो में बेहनों की तरह रहने बाली पूर्भी और श्रया क्यों एक दूसरे के जानके दुश्मन बन चुके है सब कुछ हम डिसकस करेंगे इस विडियो के अंदर तो फटा फट से इस विडियो को दिल से लाइक कर दीचे और अगर चैनल पर नहीं आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब सरूर करिए और बेल आइकन यानि की जो छोटा सा घंटी का बटन है नीचे उसे दबाके All Select कर ले तो दोस्तों CID में पूर्भी और श्रया के बीच ये जो जगड़ा है ये हमें Season 2 के एक रोमांचेक एपिसोड में देखने को मिल सकता है जहां पर पूर्भी के बड़े के दिन श्रया जो है वो नहीं आते हैं और पूर्भी इस चीज़ से थोड़े से नारास हो जाते हैं बाद में पूर्भी का कॉल जो है वो भी श्रया नहीं उठाते हैं लेकिन श्रया को भी अपने काम में मस्रूप रहना परता है और इस चीज़ को लेकर पूर्वी को थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है बाद में दोस्तों श्रया जो है वो केविन को लेकर अपने साथ जो की पूर्वी की वाइफरेंड है केविन के साथ किसी केस के सिलसिले में एक हपते के लिए कहीं बाहर चले जाते हैं तो पूरभी का गुस्सा साथ वे आस्वान पर पहुंच जाता है अब इन दोनों के बीच केविन कहां पिस कर रह जाएगा ये तो हमें आने वाले एपिसोर्ट में पता चलेगा तो करते हैं वेट